आज भारत और पाकिस्तान चैंपियंशिफ ट्रोफी में आमने सामने होंगे। अगर आखलों की माने तो इस मैच में भारत की जीत के दावे किये जा सकते हैं। पाकिस्तानी बॉलर्स को काफी मदद करती थी। लेकिन अब पीच बैटिंग के हिसाब से बनाई गई हैं। इसका फायदा भारत की बहतरीन बैटिंग लाइनप को मिलेगा। पाँच बंडे सीरीज खिली इसमें अठारा में से आठ मैचों में ही जीच सकी। अनुभवी बैट्समेन की तिकड़ी। पंडिया जैसे प्लेयर्स हैं जो मैच को फिनिश कर सकते हैं। धोनी दुनिया के बेस्ट फिनिशर माने जाते हैं। वही पाकिस्तान के पास एक भी अच्छा फिनिशर नहीं है। मैच विनिंग बॉलर्स जस्पृत बुम्राह के रूप में भारत के पास डेटोवर्स स्पेशलिस्ट बॉलर है। वही उमेश यादव, बुवनेश वरकुमार और मौहमद शमी टीम की बॉलिंग पावर है। पाकिस्तान के पास मौहमद आमीर और जुनेत खान जैसे मैन स्ट्राइक बॉलर है। 2013 चेंपियन्स ट्रॉफी का रिकॉर्ड भारत के पक्ष में। पिछली चेंपियन्स ट्रॉफी में भारत अपने पाच मैच जीत कर चेंपियन बना था। वहीं पाकिस्तान तीनों लीग मैच में हार कर पहले राउंड में ही बहार हो गया था। भारत के पास अनुभवी कप्तान भारती कप्तान विराड कोहली पाकिस्तानी कप्तान से कहीं ज्यादा अनुभवी हैं। विराड दो साल से कप्तानी कर रहे हैं। वहीं सरफ़रास के पास सिर्फ चार मैचों की कपतानी का experience है। वही कई क्रिकेट एक्सपर्ड भी इस मैच में टीम इंडिया की जीत का फेवर कर रहे हैं। भूर्व क्रिकेटर वीवेस लक्षमन के अनुसार पाकिस्ताउन को हराने के साथ ही टीम इंडिया चेंपियन भी बनेगी